भारत में लगातार महंगाई बढ़ रही है। पेट्रोल, डीजल और घरेलू गैस के दामों ने आम आदमी की कमर तोड़ दी है। अब इस बीच एक रिपोर्ट में ऐसा खुलासा हुआ है जिसे जानकर आपको हैरानी होगी। इस रिपोर्ट से साफ हो गया कि Modi Sarkar ने देश को कहां पहुंचा दिया है। अब आम जनता की इस हालत पर Akhilesh Yadav ने भी ट्वीट कर बीजेपी सरकार पर सवाल उठाते हुए निशाना साधा है। आखिर क्या है इस रिपोर्ट में, आइए देखते हैं इस खबर में। महंगाई डायन खाई जात है, ये पंक्तियां इस वक्त भारत की दुर्दशा पर बिल्कुल फिट बैठ रही हैं। 2014 में जब देश की सत्ता में Modi Sarkar आई थी, तब उसने जनता से वादा किया था कि भारत का नाम पूरी दुनिया में होगा और वो वादा पूरा भी किया है। पर अफसोस की बात है कि देश का नाम तो हो रहा है, देश तरक्की भी कर रहा है, लेकिन सिर्फ महंगाई में। मोदी राज में महंगाई के मामले में देश ने पूरी दुनिया को पीछे छोड़ दिया है। आलम यह है कि अभी भारतीय नागरिक दुनिया में सबसे महंगा रसोई गैस सिलेंडर खरीद रहे हैं, जबकि पेट्रोल के मामले में हम तीसरे पायदान पर हैं और डीजल में भी आठवें स्थान पर हैं। देश में महंगाई को लेकर हाहाकार मचा हुआ है। पेट्रोल डीजल के साथ एलपीजी के दामों में भी लगातार इजाफा हो रहा है। एक रिपोर्ट में दावा किया गया है कि भारत में प्रति किलोग्राम एलपीजी की कीमत सबसे ज्यादा है, क्योंकि एलपीजी तीन दशमलव पाँच डॉलर प्रति किलोग्राम के भाव पर बिक रहा है। ऐसे में अगर गौर करें तो लोगों की रोज की आमदनी का पंद्रह दशमलव छह फीसदी हिस्सा एलपीजी पर खर्च हो रहा है, जबकि किसी और देश में ऐसा नहीं है। वहीं पेट्रोल, डीजल और सीएनजी हो या फिर खाने की चीजें, सभी के दामों में बेतहाशा बढ़ोतरी से आम जनता का जीवन चलना मुश्किल होता जा रहा है। ऐसे में अब जनता की खस्ता हालत पर अपनी चिंता जाहिर करते हुए नेता प्रतिपक्ष Akhilesh Yadav ने सरकार को आड़े हाथों लिया है। Akhilesh Yadav ने ट्वीट कर कहा, ईंधन के बेतहाशा बढ़ते दामों पर जब ना कोई सरकारी नियंत्रण, ना शासन, ना प्रशासन, ना प्रबंधन, ना ही नियमन है और अगर सब कुछ बाजार के हवाले ही है तो फिर पेट्रोल, डीजल, गैस का मंत्रालय किस लिए? इस मंत्रालय को तत्काल भंग कर देना चाहिए। भाजपाई महंगाई जनता को निरंतर ईंधन से निर्धन कर रही है। बढ़ती महंगाई पर विपक्ष तो लगातार बीजेपी सरकार को घेर ही रहा है, कांग्रेस भी सड़कों पर उतरकर प्रदर्शन कर रही है, लेकिन सरकार है कि सुनने को राजी ही नहीं है। ऐसे में सरकार कब नींद से जागेगी, ये एक बड़ा सवाल है। फिलहाल जो हालात हैं उसने आम जनता की खुशियों को ग्रहण लगा दिया है। DB live ki report.